गर्मी का मौसम शुरू हो चुका है और ऐसे में ठंडे पानी की लोगों को जरूरत भी महसूस होने लगी है मुरादबाद के अगबान पू नगरपंचायद लगे प्याओं में ठंडे पानी तो आना दूर और कई प्याओं में गंदगी की बज़ा से लोगों को परिशानिया हो रही है नगरपंचायद कारियाले से बताया गया है कि 17 प्याओं है जिसमें से कुछ प्याओं सुचारू रूप से चल रहे हैं और कुछ प्याओं खराब है कि प्याओ कुछ सुचारू रूप से चल रहे हैं मगर उसमें ठंडा पानी नहीं आता है इन समस्याओं के समधान के निये छेत्रवासियों ने नगर के प्रशासन से ही अपील की है कि इन समस्याओं का समधान हो जिससे गर्मी से कुछ लोगों को राहत मिल सके मरादबाद की अगवानपुर नगर पंचायत में गर्मी से छेत्रवासियों को राहत देने के लिए शीतल पेजल लगाए गए थे जिसके बाद कुछ समय तक के पेजल अपनी सिवाओं को देते हुए दिखाई दिये समय बीता तो यही पेजल अप्शोपीज बनते दिखाई दे रहे हैं छेतर में 17 पेजल प्याओं लगाए गए हैं जिसमें से कुछ प्याओं सो चारो रूप से चल रहे हैं और कुछ प्याओं अपनी मधाली पर आंसु बहा रहे हैं प्याओ में दो टोटियां लगी हैं जिसमें एक टोटी जादा तर प्याओं की गायब दिखाई दे रही है और कुछ प्याओं तो ऐसे हैं जो लापरवाहि को दरशाते हुए दिखाई दे रहे हैं पेड़ों के पास फैली गंदगी और अतिक्रमन भी दिखाई दे रहा है और छेतरवासियों का ये कहना है कि प्याओं के पास गंदगी भी फैली दिखाई दे रही है और अतिक्रमन भी दिखाई दे रहा है छेतरवासियों का ये कहना है कि गर्मी शुरू हो चुकी है किसी भ खराब पड़े सभी प्याओं के विवस्ता ठीक की जाए और ठंडे पानी की विवस्ता को पिछले वर्षों की तरह इस वर्ष भी शुरू करने के लिए काम किया जाए जिससे छेतर के लोगों को गर्मी से कुछ रहत न सके इस समस्या के बारे में अधिशासी अधिकारी मरार प्रिशासन के प्रिशासन के अपिल करने जाते हैं पब्लीक गर्मी का मौसम पानी की जरूवत है इना ठीक कराया जाए कर दो बाब्लीक को करिस्त मलों